नमस्कार, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। आज ग्लोबल क्यूज से भी पहले हमें डोमेस्टिक फ्लोज को समझना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे जो फ्लोज बन रहे हैं वो मार्केट के लिए शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली नेगेटिव है। यहाँ पे अगर आप देखें तो आरबीआई ने जो कंज्यूमर क्रेडिट के ऊपर का जो रिस्क वेट होता है वो बढ़ा के 125% कर दिया है और इसी वजह से जो कंज्यूमर लोन्स होंगे वो महंगे हो जाएंगे। साथ ही साथ ये इम्पैक्ट एनबीएफसीज के लिए काफ़ी बड़ा हो सकता है। इसी वजह से हमें लगता है कि आज बैंक स्टॉक्स में करेक्शन आएगा और कल के दिन में भी आपने देखा होगा कि मार्केट में जब काफ़ी अच्छी रैली चल रही थी, 19,875 के करीब निफ्टी आ चुका था, तो उसके बाद हमने एक अचानक से गिरावट देखी और निफ्टी ने लगभग 100 से 150 पॉइंट को गवा दिया। 19,765 के करीब की क्लोजिंग है। बेस्ड ऑन टेक्निकल्स हमें लगता है कि 19,650 600 के करीब निफ्टी के लिए सपोर्ट है और बैंक निफ्टी में 44,000 के करीब का सपोर्ट है। But because of this particular news flow हमें लगता है कि बैंक निफ्टी में और भी करेक्शन बन सकता है, जो शायद 43,680 से लेकर 43,500 तक का करेक्शन भी बैंक निफ्टी दिखा सकता है। बट अगर इन लेवल्स को अगर बैंक निफ्टी निफ्टी अगर तोड़ देता है 43,000 के लेवल्स को, 43,500 के लेवल्स को अगर बैंक निफ्टी तोड़ देता है तो फिर हम एक बार 43,000 तक के भी लेवल्स देख सकते हैं। तो आज का ये न्यूज़ फ्लो और उसके बाद की मार्केट की एक्शन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी मार्केट के लिए। लेकिन इसके अलावा अगर हम बाकी इंडाइसेस की बात करें तो हमें लगता है कि निफ्टी आईटी और निफ्टी मेटल स्टॉक्स में तेज़ी बनी रहेगी। साथ ही साथ ये स्पेसिफिक न्यूज़ फ्लो ऑटो के लिए कोई निगेटिव नहीं है और इसी वजह से ऑटो लोन्स में अगर इम्पैक्ट नहीं आने वाला है तो ऑटो सेक्टर भी यहाँ से परफॉर्म करते हुए नज़र आ सकता है। स्पेसिफिकली हमें लगता है कि आईटी में इन्फोसिस पे ध्यान रखना चाहिए और मेटल्स में अगर ध्यान रखना है तो स्टील स्टॉक्स के ऊपर ध्यान रखें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। आपका दिन मंगलमय रहे। धन्यवाद।